यदि मनुष्य कुछ सीखना चाहे तो उसकी प्रत्येक भूल कुछ न कुछ उसको सिखा देती है। देखिए, आज है एक अगस्त, यानी कि नया महीना शुरू हो गया आज। तो सबसे पहले आप सभी लोगों का स्वागत है अगस्त महीने में। देखिए, इस महीने में आपको जी तोड़ मेहनत करनी है, तो इसकी शुरुआत आज के इस पहले वीडियो से करते हैं। देखिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि 22 जुलाई 2022 को समाप्त हुए सप्ताह के दौरान भारत का विदेशी मुद्रा भंडार एक दशमलव एक पाँच दो अरब डॉलर की गिरावट के साथ कितना हो गया? तो देखिए, जो भारत का विदेशी मुद्रा भंडार है ये 22 जुलाई 2022 को समाप्त हुए सप्ताह के दौरान कुल एक दशमलव एक पाँच दो अरब डॉलर की गिरावट के साथ कुल पाँच सौ इकहत्तर दशमलव पाँच छः अरब डॉलर हो गया था। देखिए, विश्व में अगर सर्वाधिक विदेशी मुद्रा भंडार वाले देशों की सूची में बात करें तो भारत इस सूची में चौथे स्थान पर है। अगर एग्जाम में पूछा जाए कि विश्व में सर्वाधिक विदेशी मुद्रा भंडार वाले देशों की सूची में भारत किस स्थान पर है, तो भारत चौथे स्थान पर है और इस सूची में चीन पहले स्थान पर है। ये प्रश्न एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, तो इस लाइन को रट लीजिए। देखिए, विदेशी मुद्रा भंडार को कैलकुलेट करने के लिए चार चीज़ों की आवश्यकता होती है। पहला होता है कि विदेशी मुद्रा संपत्ति कितनी है, दूसरा गोल्ड रिजर्व कितना है, तीसरा आईएमएफ के साथ एसडीआर कितना है और चौथा आईएमएफ के साथ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के साथ रिजर्व की स्थिति क्या है। इन चारों अमाउंट को आप प्लस करेंगे तो आपको एग्जैक्ट जो आपका विदेशी मुद्रा भंडार है ये पता चल जाएगा। अगला कि 2022 राष्ट्रमंडल खेलों का उद्घाटन समारोह जो था, इसमें टीम इंडिया का ध्वजवाहक किसे बनाया गया था? देखिए, जो आपका राष्ट्रमंडल खेल चल रहा है, ठीक है, जो कि 28 जुलाई को शुरू हुआ है, इसका जो उद्घाटन समारोह था इसमें टीम इंडिया का ध्वजवाहक मनप्रीत सिंह और पीवी सिंधु को बनाया गया था। देखिए, पहले जो है नीरज चोपड़ा थे पुरुष के रूप में टीम इंडिया के ध्वजवाहक, लेकिन उनको थोड़ी सी चोट वोट लग गई है, तो इसलिए जो वो कॉमनवेल्थ गेम है चल रहा है, ठीक है, उसमें वो पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। और एक चीज़ और है, राष्ट्रमंडल खेलों में एक नियम बनाया गया था कि जो आ, कोई भी देश का टीम होगा उसमें दो ध्वजवाहक होंगे, एक मेल होगा एक फीमेल होगा। तो भारत की तरफ से जो पुरुष ध्वजवाहक थे ये थे मनप्रीत सिंह और जो आ, महिला ध्वजवाहक थी ये थी पीवी सिंधु। और ये चीज़ तो आपको पता ही होगी कि जो आपकी पीवी सिंधु है ये बैडमिंटन खिलाड़ी हैं भारत की और ओलंपिक पदक विजेता भी हैं। दो बार इन्होंने ओलंपिक में पदक जीते हैं। और दूसरे जो आपके मनप्रीत सिंह हैं ये भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान हैं वर्तमान में। ये चीज़ आप याद रखेंगे, ठीक है। देखिए, जो आपका राष्ट्रमंडल खेल है ये चीज़ याद रखिएगा कि इसका जो आयोजन है ये इंग्लैंड के बर्मिंघम में चल रहा है और अट्ठाईस जुलाई को ये शुरू हुआ है, आठ अगस्त 2022 तक चलेगा। और कल के वीडियो में मैंने दो पदक विजेताओं के नाम भी बताए थे, तो कल का वीडियो देखिए उसको रिवाइज कर डालिएगा। साथ में देखिए, मंथली Current Affairs का पार्ट वन अपलोड कर दिया था मैंने कल, तो कल जो है वो वीडियो लाइव हो गया था बारह बजे। आपने अगर उस वीडियो को नहीं देखा तो उसको देख लीजिएगा और जो फुल डिटेल वाली PDF है उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में PDF की लिंक मिल जाएगी।
देखिए, आज का हमारा तीसरा प्रश्न कि हाल ही में राजस्थान सरकार ने राजस्थान महिला निधि नामक महिला संचालित सहकारी बैंक स्थापित करने के लिए अभी हाल ही में किस राज्य के स्त्री निधि क्रेडिट सहकारी संघ के साथ समझौता किया है? तो देखिए, राजस्थान की सरकार ने ये समझौता किया है तेलंगाना राज्य के स्त्री निधि क्रेडिट सहकारी संघ के साथ। फिर से सुनिए, राजस्थान की सरकार ने राजस्थान में पहला राजस्थान महिला निधि नामक जो है संचालित सहकारी बैंक स्थापित करने के लिए अभी हाल ही में जो है तेलंगाना के स्त्री निधि क्रेडिट सहकारी संघ के साथ एक समझौता किया है। देखिए ये जो महिला निधि होगी, यानी कि जो आपका ये राजस्थान महिला निधि बनाया जा रहा है, इसी की बात कर रहे हैं कि ये जो महिला निधि होगी ये राज्य में यानी कि राजस्थान में महिलाओं के स्वयं सहायता समूह यानी कि सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप को उनके उद्देश्यों के लिए समय पर ऋण की सुविधा प्रदान करके उन्हें मजबूती प्रदान करेगी। और देखिए, इस संस्था को पूरी तरीके से जो है महिलाओं के द्वारा संचालित किया जाएगा और औपचारिक बैंकिंग प्रणाली के पूरक निकाय के रूप में ये कार्य करेगी। और जो आपका ये राजस्थान महिला निधि होगा, इससे बैंकों में लंबित ऋण आवेदनों की संख्या में भी जो है कमी आने की उम्मीद है। और राजस्थान के बारे में तीन चीज़ याद कर लीजिए कि राजस्थान के जो राज्यपाल हैं वर्तमान में, इनका नाम है कलराज मिश्रा। राजस्थान की राजधानी जयपुर है, जिसको गुलाबी शहर यानी कि पिंक सिटी भी कहा जाता है। राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत जी। अगला प्रश्न कि हाल ही में किसने संयुक्त त्रिसेवा थिएटर कमांड के गठन की घोषणा की? तो देखिए, अभी हाल ही में राजनाथ सिंह जो कि भारत के डिफेंस मिनिस्टर यानी कि रक्षा मंत्री हैं, इन्होंने जो है अभी हाल ही में संयुक्त त्रिसेवा थिएटर कमांड के गठन की घोषणा की है। और ये घोषणा अभी हाल ही में जो है भारतीय सशस्त्र बलों के शहीदों को सम्मानित करने के लिए जम्मू कश्मीर पीपुल्स फोरम के द्वारा आयोजित एक समारोह के संबोधन के दौरान जो है भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा की गई। तो याद कर लीजिए कि हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सशस्त्र बलों के बीच समन्वय में सुधार के लिए तीनों सेवाओं के एकीकृत थिएटर कमांड बनाने की घोषणा की थी। अगला कि हाल ही में किस बैंक ने केनरा ए आई वन नाम का जो है अपना मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया? तो देखिए, जो आपका केनरा ए आई वन नाम का मोबाइल एप्लीकेशन है, इसको केनरा बैंक ने लॉन्च किया है। और ये एप्लीकेशन जो होगा ये अपने ग्राहकों की बैंकिंग ज़रूरतों को पूरा करने के लिए 250 से अधिक सुविधाओं के साथ वन स्टॉप समाधान होगा। और ये एप्लीकेशन टोटल 11 भाषाओं में उपलब्ध भी होगा। याद रखिएगा, केनरा बैंक ने केनरा ए आई वन नाम का अपना मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। छठवां प्रश्न कि हाल ही में किस संस्था ने अंपायरों के लिए नई ए प्लस श्रेणी पेश की? तो देखिए, जो आपका बी सी सी आई यानी कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि board of cricket control of India जो आपका है, ठीक है, इसने अंपायरों के लिए नई ए प्लस श्रेणी की पेश की है हाल ही में।
देखिए जो आपका ये ए प्लस कैटेगरी बनाया गया है, यानी कि ए प्लस श्रेणी बनाया गया है, ये भारत के टॉप टेन अंपायरों को इसमें जो है शामिल किया जाएगा। और देखिए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल के एलीट पैनल में शामिल अंपायर नितिन मेनन को भी जो है बीसीसीआई के इस नए कैटेगरी में शामिल कर लिया गया है। और जो आपका ए प्लस कैटेगरी यानी कि श्रेणी जो बनाया गया है अंपायरों का, तो देखिए ए प्लस श्रेणी के जो अंपायर होंगे प्रथम श्रेणी के खेल के लिए प्रतिदिन इनको चालीस हज़ार रुपये का जो भुगतान किया जाता है वर्तमान में, जबकि जो आपके बी और सी श्रेणी के जो अंपायर्स होते हैं इनको तीस हज़ार रुपये पर डे का भुगतान किया जाता है। और सातवां प्रश्न की हाल ही में टेल्को इंडिया ने तेज रफ्तार वाली ट्रेनों के विनिर्माण के लिए किसके साथ में समझौता किया है? तो देखिए टेल्को इंडिया कंपनी ने यह समझौता भारत फोर्ज के साथ किया है और इस समझौते के तहत जो भारत फोर्ज इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी है और टेल्को इंडिया प्राइवेट लिमिटेड है, ये मिलकर एक संयुक्त उद्यम स्थापित करेंगी। देखिए पुणे की जो कंपनी है भारत फोर्ज, इसने एक बयान में ये कहा है कि ये गठबंधन जो है भारतीय रेल क्षेत्र में बड़े व्यावसायिक अवसरों को भी बढ़ावा देगा और क्षेत्र में घरेलू आवश्यकताओं को पूरा करेगा। आठवां की हाल ही में भारत और संयुक्त अरब अमीरात ने किस देश के साथ मिलकर नए त्रिपक्षीय फ्रेमवर्क के तहत हिंद प्रशांत क्षेत्र यानी कि इंडो पैसिफिक रीजन में सहयोग बढ़ाने को लेकर चर्चा की? तो देखिए हाल ही में तीन देशों भारत, संयुक्त अरब अमीरात और फ्रांस ने एक साथ मिलकर जो हिंद प्रशांत क्षेत्र है यानी कि इंडो पैसिफिक रीजन है, इसमें सहयोग बढ़ाने को लेकर चर्चा की। इस चर्चा में क्या क्या चीज़ें शामिल हैं इसको मैं आपको डिटेल बता रहा हूँ, ध्यान सुनिए। देखिए जो भारत का विदेश मंत्रालय है इसके अनुसार त्रिपक्षीय फ्रेमवर्क के तहत हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन की जो बढ़ती सैन्य ताकत है इसको लेकर वैश्विक चिंता के बीच तीनों देशों ने क्षेत्र में सहयोग को बढ़ाने का संकल्प लिया है। और देखिए विदेश मंत्रालय ने यह कहा है कि तीनों पक्षों ने यानी कि तीनों देशों ने हिंद प्रशांत क्षेत्र के बारे में विचार विमर्श कर समुद्री सुरक्षा, मानवीय सहायता और आपदा राहत क्षेत्रीय संपर्क, बहुपक्षीय मंचों पर सहयोग, ऊर्जा एवं खाद्य सुरक्षा, नवाचार और स्टार्टअप सहित त्रिपक्षीय सहयोग के संभावित क्षेत्रों को चिन्हित किया है। अगला है कि हाल ही में किस देश के पूर्व प्रथम मंत्री और नोबेल शांति पुरस्कार विजेता डेविड ट्रिम्बल का निधन हो गया? तो देखिए जो आपके डेविड ट्रिम्बल हैं ये पूर्व प्रथम मंत्री थे कहाँ के? उत्तरी आयरलैंड के, और ये नोबेल शांति पुरस्कार विजेता थे, इनका हाल ही में निधन हो गया है। देखिए जो आपके डेविड ट्रिम्बल हैं इनको उत्तरी आयरलैंड में खूनी हिंसा को शांत करने और उन्नीस की गुड फ्राइडे डील का भी जो है वास्तुकार माना जाता है। देखिए जो आपके डेविड ट्रिम्बल हैं इन्होंने उत्तरी आयरलैंड में यूनाइटेड किंगडम से अलग होने के लिए चल रही हिंसा को शांत किया था, जिसके लिए ट्रिम्बल को नोबेल शांति का पुरस्कार दिया गया था। और जो आपका ये उत्तरी आयरलैंड कंट्री है यानी कि नॉर्थ नॉर्दर्न आयरलैंड कंट्री है, देखिए ये जो है यूके कॉन्स्टिट्यूएंट कंट्री है और कैपिटल इसकी है बेलफास्ट, कंट्री करेंसी यहाँ की है पाउंड स्टर्लिंग और यहाँ की टोटल पॉपुलेशन है अठारह दशमलव नौ लाख।
दसवां प्रश्न की Internet and Mobile Association of India की इंटरनेट इन इंडिया रिपोर्ट के अनुसार लगभग कितने मिलियन भारतीय डिजिटल भुगतान और ई कॉमर्स सहित ऑनलाइन लेन देन करते हैं? तो देखिए इनकी संख्या है 346 मिलियन भारतीय, ठीक है। याद रखिएगा Internet and Mobile Association of India की इंटरनेट इन इंडिया रिपोर्ट के अनुसार भारत में टोटल 346 मिलियन भारतीय जो है ये डिजिटल भुगतान और ई कॉमर्स सहित ऑनलाइन लेन देन करते हैं। और देखिए इस रिपोर्ट में बताया गया है कि वैश्विक कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण डिजिटल लेन देन में इक्यावन परसेंट की भारत में वृद्धि हुई, यानी कि जो कोरोना काल था वह उस समय जो है भारत में डिजिटल लेन देन में इक्यावन फीसदी की वृद्धि हुई और 2019 में 230 मिलियन लोग जो है ये डिजिटल लेन देन में शामिल थे। और इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि पुरुष इंटरनेट यूजर्स की संख्या ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में महिला यूजर्स की तुलना में अधिक है, यानी कि शहरों में और गाँव में जो पुरुष इंटरनेट यूजर हैं इनकी संख्या जो है अधिक है महिलाओं से। और देखिए वर्तमान में भारत में छः सौ बानवे मिलियन सक्रिय इंटरनेट यूजर हैं और इनमें से तीन सौ इक्यावन मिलियन ग्रामीण क्षेत्रों से और 341 मिलियन जो है ये शहरी क्षेत्रों से हैं। और देखिए जो आपका ये Internet and Mobile Association of India है, यानी कि आई ए एम ए आई है, इसके अनुसार भारत में इंटरनेट यूजर्स की संख्या की 2025 तक कुल 900 मिलियन तक पहुंचने की संभावना है। देखिए यहाँ पे एक एक मिल, एक एक लाइन से एक एक प्रश्न एग्जाम में बन सकता है। एग्जाम में ये पूछा सकता है कि Internet and Mobile Association of India की जो इंटरनेट इन इंडिया रिपोर्ट है तो इसके अनुसार भारत में इंटरनेट यूजर्स की संख्या 2025 तक कितने मिलियन तक पहुंचने की संभावना है, तो ये 900 मिलियन तक पहुंचने की संभावना है। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आराम से नोट कर लीजिएगा, PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs. और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन अपडेट पे। तो पहला प्रश्न आपके लिए कि विश्व मानव तस्करी निरोधक दिवस जो है ये कब मनाया गया, बताइए। अगला है कि इंटरनेशनल फ्रेंडशिप डे जो है ये किस तिथि को मनाया जाता है, बताइए। और तीसरा कि हाल ही में किसने राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के पदक जीतने वाले पहले एथलीट बनकर इतिहास रच दिया, बताइए। चौथा कि हाल ही में कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में गुरुराज पुजारी ने कितने किलोग्राम भार वर्ग में कांस्य पदक जीता, बताइए। पांचवा की सेमी कंडक्टर नीति शुरू करने वाला पहला राज्य कौन बन गया, बताइए। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन आपके के सही उत्तरों की।
देख लीजिए का पहला प्रश्न था कि विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस जो है ये हर साल किस तिथि को मनाया जाता है? तो देखिए इसको हम 28 जुलाई को मनाते हैं। दूसरा था कि अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए इसको भी 29 जुलाई को हम मनाते हैं। और इंग्लैंड की लिसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम जो है अब भारतीय क्रिकेटर सुनील गावस्कर के नाम रख दिया गया है। और देखिए एशिया कप 2022 का जो आयोजन है ये अब श्रीलंका में नहीं होगा, अब ये श्रीलंका की जगह यूनाइटेड अरब अमीरात में किया जाएगा। और अभी हाल ही में जो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन, इन्होंने जो है मुख्यमंत्री नाश्ता योजना की शुरुआत की थी। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत।